हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको रिका वैक्स के बारे में बताऊंगी। ये हमारा रिका वैक्स का कंटेनर है। ये देखिए, ये इसके ऊपर इसके रेट लिखे हुए हैं। ये हमारी रिका वैक्स का ढक्कन जो है, जब भी आप ख़रीदें इस बात का ध्यान रखें, इसके जो प्लास्टिक का ढक्कन है उस पर बड़े-बड़े अक्षरों में रिका लिखा हुआ है। ये हमने ढक्कन हटाया है। इसके बाद ये हमारा इस तरीके का कंटेनर है, बहुत ही आराम से ये हमारा खुल जाता है। ये हमारे पास जो वैक्स है, ये हमारी रिका वैक्स है, एलोवेरा की है। जब भी आप ये डब्बा ख़रीदें, ये रिका के नीचे हमारा मेड इन इटली लिखा हुआ है। ये हमारी aloe vera Rica wax gel है। ये देखिए, इसमें ये जब भी आप ख़रीदें तो ये बार कोड है, इसको देख के ख़रीदें। ये बहुत थिक होती है और इसके जो एक्सपायरी है इसकी तीन साल तक के लिए है। ये तीन साल में एक्सपायरी होती है। ये देखिए, इस तरीके से इसकी पैकिंग है। ये हमारे पास एलोवेरा सेंसिटिव स्किन के लिए है। ये ये अलग-अलग फ्लेवर में आती है। ये देखिए, आप इसको डायरेक्ट, इसका जो ये कंटेनर है, डायरेक्ट हीटर पे भी रख सकते हैं। उसमें थोड़ा टाइम लगता है। आप जितने एरिया पे आपको करनी है, आप ये उतनी वैक्स निकाल लीजिए। ये हमारे जो आज कस्टमर आए हुए हैं, उन्होंने अंडर आर्म्स करवानी है, तो हमने उस हिसाब से हमने निकाल ली है। अब इसको करने का तरीका, इसके लिए जो आप यूज़ करेंगे, ये हमारा रिका का प्री वैक्स जेल है और ये हमारा कोकोनट ऑयल है। हम आपको दो तीन तरीके से रिका वैक्स करनी बताएंगे और बहुत आसान तरीके से आपको बताएंगे। ये देखिए, हमने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। ये हमारे जो कस्टमर आए हुए हैं, इनकी थोड़ी हल्की ग्रोथ है, हमने हल्का सा कोकोनट ऑयल लगा लिया है। और बालों की डायरेक्शन के हिसाब से हम ये हम वैक्स लगाएंगे। ये हमारे को ज़्यादा देर लगा के छोड़नी नहीं है, सूख जाती है, इस पर पट्टी नहीं चिपक पाती है। इसलिए आप जैसे वैक्स लगाएंगे तभी आप ये स्टिप्स लगा देंगे। थोड़ा टैप अच्छी तरह से करना है और डायरेक्शन का ध्यान रखना है। ये देखिए, ये हमारी एक स्टिप्स में ही हमारी ये वैक्स हो गई है इनकी। अब वैक्स करने के बाद हमारे को हल्की सी एलोवेरा जेल से मसाज करनी है। आपके पास aloe vera gel, mint gel, orange या लेमन कोई सा भी जेल है तो आप उससे मसाज कर सकते हैं। वैसे इसका रिका का प्री और पोस्ट, प्री जेल और पोस्ट ऑयल भी आता है, वो थोड़ा कॉस्टली पड़ता है। अगर आप उससे करना चाहते हैं तो उससे भी कर सकते हैं। आप अगर आपके पास जेल है तो आप जेल से भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमने एक साइड में इनकी अंडर आर्म्स हमने कोकोनट ऑयल से करी थी। अब हम ये दूसरी साइड में इनकी रिका प्री वैक्स जेल है ये, तो हम अब इससे कर रहे हैं। हल्का सा ही लगाना है, कई बार ज़्यादा हो जाता है तो इसको आप सूखे टिश्यू पेपर से पोंछ सकते हैं।
ये देखिए, हमने अब इनके प्री वैक्स जेल लगाया है। इसकी बालों का डायरेक्शन देखकर हमने ये दो पार्ट में वैक्स करनी है। ये थोड़ी थोड़ी सी थोड़े थोड़े एरिया पे हमारे को वैक्स लगानी है। ये हमने थोड़ी सी वैक्स लगाई है और हम इस तरीके से आराम से इसको स्टिप्स को खींच लेते हैं। आजकल रिका वैक्स का बहुत ट्रेंड है। काफ़ी लोग रिका वैक्स करवाते हैं क्योंकि इसका बहुत बेनिफिट है। इसमें कुछ दर्द नहीं होता है, कुछ पेन नहीं होता है, पेन लेस है ये। ये देखिए बहुत ही आराम से हो जाती है ये। हल्की सी मसाज ज़रूर करनी है जेल से। अब ये देखिए ये हमारे दूसरे कस्टमर हैं, इनकी जो ग्रोथ है काफ़ी है और इनकी, इनको पसीना बहुत आता है और इनकी ऑयली स्किन भी है। इनकी अंडर आर्म्स थोड़ी काली भी हैं। इनकी हम वैक्सिंग पाउडर है हमारे पास, वैक्सिंग पाउडर से करेंगे। ये देखिए इनकी ग्रोथ काफ़ी है। हमने इनको पहले हमने इनको वैक्सिंग पाउडर लगाया है और हम थोड़े थोड़े हिस्से में डायरेक्शन के हिसाब से इनकी वैक्स करेंगे। इससे जो हमारी अंडर आर्म्स काली हो जाती हैं वो भी हमारी साफ़ हो जाती हैं। आप तो एक बार जब ये रिका वैक्स करवाएंगे तो बिल्कुल ये ब्लैकनेस हट जाएगी इससे। इसको आप प्राइवेट एरिया, बिगनी एरिया जो बोलते हैं उस पर भी कर सकते हैं। इसमें पेन नहीं होता है बिल्कुल भी। ये देखिए अभी हमने इनकी वैक्सिंग पाउडर से करी थी, जिसकी, जिसको ज़्यादा पसीना आता है वो इससे कर सकते हैं वैक्सिंग पाउडर से। अब हमने दूसरी साइड में देखिए इनकी ग्रोथ काफ़ी है, इनको पसीना भी आता है, तो हमने अब एक साइड हमने इनकी पाउडर से करी है वैक्सिंग पाउडर से, और दूसरी साइड में हम कोकोनट ऑयल लगा दिया है हमने। ये देखिए ये कोकोनट ऑयल लगा दिया है। अगर ज़्यादा हो जाता है तो आप हल्का सा पोंछ लीजिए। अब हम इनकी वैक्स लगाएंगे और हमारी बहुत ही आसान तरीके से हमारी अंडर आर्म्स हो जाती है। आप इसको अंडर लेग्स भी वैक्स करवा सकते हैं क्योंकि ये पेनलेस होती है, ये नॉर्मल वैक्स की तरह नहीं है, बहुत इजी से हो जाती है। ये देखिए हमारे कितने आराम से हमारे बाल निकल जाते हैं और हमारा ये ब्लैक जो एरिया है हमारा ये भी हमारा रिमूव हो जाता है।
बहुत अच्छी वैक्स है ये। इसके कई फ्लेवर आते हैं। इसका एलोवेरा फ्लेवर है, एलोवेरा, लेमन, पाइनएप्पल, इस तरीके से काफ़ी फ्लेवर आते हैं। और स्किन के हिसाब से ही जब आप इसका कंटेनर ख़रीदें तो स्किन के हिसाब से ख़रीदें। इसमें sensitive skin, oily, dry, normal सब स्किन का इसके अंदर आता है। ये मैंने सेंसिटिव स्किन का लिया है, सेंसिटिव स्किन। और ये एलोवेरा है। ये हमारी देखिए हमारा जेल है, एलोवेरा जेल है। आप कोई सा भी जेल ले सकते हैं। हल्की सी आप वैक्स करने के बाद मसाज ज़रूर करनी है और मसाज करने के बाद हल्का सा हम गीले टिश्यू पेपर से हम पोंछ देंगे। आप घर में भी आराम से ये वैक्स कर सकते हैं। रिका वैक्स काफ़ी ट्रेंड में है आजकल, सब कस्टमर अधिकतर रिका वैक्स वैक्स ही करवाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank.